आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
क्वेश्चन है जिसमें कहा है कि एक 30 सेंटीमीटर लंबा पाइप दोनों सिरों पर से खुला हुआ है, जहाँ एक दशमलव एक किलो हर्ट्ज आवृत्ति के स्रोत के साथ पाइप का कौन सा संनादी समस्वर है ये पूछा जा रहा है, या अनुनाद की स्थिति में है। समस्वर का मतलब यही है। तो पूछा गया है कौन सी संनादी वहां पर होगी, तो प्रथम संनादी है, द्वितीय संनादी है, तृतीय संनादी और चतुर्थ संनादी के रूप में कौन सा मान यहाँ पर सही होता है वो हमें निकालना है। ठीक है, लंबा पाइप दोनों सिरों से खुला हुआ है, इसका मतलब हमारे पास खुला आर्गन पाइप है जिसकी लंबाई 30 सेंटीमीटर दी हुई है। तो एक खुला आर्गन पाइप जिसकी लंबाई 30 सेंटीमीटर जैसे हमने बोल रखा, आ, और बोला क्या गया है उसके सामने किसी एक स्थिति पर, मतलब किसी एक सिरे पर से एक ध्वनि स्रोत वहां पर होता है एस के रूप में। ठीक है, उसके लिए जो उत्पन्न आवृत्ति का मान है वो कितना है, एक दशमलव एक किलो हर्ट्ज। तो उसे हम एक दशमलव एक किलो हर्ट्ज के रूप में अगर लिखें तो और क्या लिखा जा सकता है, इसे ही लिखा जा सकता है 1100 हर्ट्ज के रूप में। ठीक है, तो वो आवृत्ति के मान को बताया एन के रूप में, जो ध्वनि स्रोत वहां पर खुले आर्गन पाइप के लिए उसके एक सिरे पर उत्पन्न करता है। लंबाई का मान एल वन के रूप में हमारे पास कितना है, 30 सेंटीमीटर। मीटर में कर लें चेंज तो हमारे पास बनता है शून्य दशमलव तीन शून्य मीटर के रूप में एल वन का मान। ये हुआ खुला आर्गन पाइप। तो अगर ये आवृत्ति उत्पन्न होती है तो हम ये कह सकते हैं ना कि खुले आर्गन पाइप के लिए उसके सिरों पर कौन सी ध्वनि जो है उत्पन्न हो रही है उसकी आवृत्ति भी उतनी ही होगी। ठीक है, तो कौन सा संनादी समस्वर होगा ये पूछा जा रहा है क्वेश्चन पे। अगर बात करेंगे खुले आर्गन पाइप के लिए तो खुले आर्गन पाइप या खुले आर्गन नलिका में, आर्गन पाइप के लिए या खुले आर्गन नलिका में हम ये देख रहे हैं कि जो आवृत्ति का मान है वो एन के रूप में कितना होता है, मूल आवृत्ति का मान ध्यान दीजिएगा, जिसे हम प्रथम संनादी भी कहते हैं। तो प्रथम संनादी ये कितना आएगा, जिसे हम मूल स्वर की आवृत्ति भी कहेंगे, वी बटे दो एल के रूप में उसका मान होता है। तो एल वन हम कह सकते हैं इसे। ठीक है, प्रथम संनादी के रूप में प्रथम संनादी एन वन, मूल, मूल स्वर की आवृत्ति हम उसे ही कह दें। वी का मान हम देखें वो होता है 330 मीटर प्रति सेकंड, तो 330 हम लिखते हैं यहाँ पर, और नीचे हमारे पास है शून्य दशमलव तीन मीटर और गुणा हमने कर दिया दो का। ये हमारे पास आता है मूल स्वर की आवृत्ति के रूप में या प्रथम संनादी के रूप में 550 हर्ट्ज के रूप में। ठीक है, ये तो हमें 550 हर्ट्ज को मान, हर्ट्ज के मान को बता दिया। अब इसी तरह अगर हम संनादियों के मान देखें तो वो क्या बनते हैं, देखिए मूल स्वर की आवृत्ति के रूप में एन के रूप में इसका मान बनता है वी के वी बटे दो एल के रूप में, जहाँ के हमें क्या बताता है, विधा के मान को बताता है। और के का मान अगर हम क्रमशः एक, दो, तीन, चार इस तरह से रखते जाएं तो हमें क्रमशः मूल संनादी, मूल स्वर की आवृत्ति या प्रथम संनादी जिसे हम कहते हैं, उसके अलावा द्वितीय संनादी, तृतीय संनादी, चतुर्थ संनादी, इस तरह से मान प्राप्त होते हैं। ठीक है, तो अभी हम एन टू का मान देख लें द्वितीय संनादी के रूप में के का मान दो रख के, तो दो गुणा अगर हमने करा यहाँ पर 550 तो ये हमारे पास कितना आता है, एन टू का मान हमारे पास आ जाता है ग्यारह सौ, ग्यारह सौ हर्ट्ज के रूप में। ठीक है, ये हो गया एन टू।
एन टू हमें द्वितीय संनादि में मिल रहा है और यही हमसे पूछा गया था कि कौन से संनादि के साथ ये स्वर मेल की स्थिति में होगा, तो हमारे पास उसका आंसर होगा द्वितीय संनादि, ठीक है। तो विकल्प बी क्वेश्चन का सही आंसर होता है। Thank you.
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।